बीएड के 24 साल बाद मिलेगी TGT की नौकरी, लंबे समय बाद जगी स्कूलों में बंपर भर्तियों की उम्मीद। राज्य के सरकारी स्कूलों में लंबे समय से TGT शिक्षकों के खाली पदों को भरा जाएगा। हाल ही में कैबिनेट से पाँच हज़ार दो सौ इक्यानवे पदों को भरने की मंजूरी मिली है। शिक्षा विभाग को काफ़ी समय ये इन भर्तियों का इंतज़ार था। खास बात यह है कि इसमें पचहत्तर, पच्चीस अनुपात में ये पद भरे जाने हैं। यानी पचहत्तर फ़ीसदी TGT पदों सामान्य श्रेणी, जबकि पच्चीस फ़ीसदी विकलांग कोटे से भरे जाएँगे। पचहत्तर फ़ीसदी पदों को ही कमीशन और बैचवाइज आधार पर भरा जाना है। ऐसे में कमीशन से भर्तियों का इंतज़ार कर रहे युवा तो अब नौकरी की तैयारी कर सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ़ बैचवाइज भर्ती में 24 साल पहले जो TGT कर चुके हैं, उन्हें अब बैचवाइज आधार पर नौकरी मिल सकेगी। TGT के सामान्य श्रेणी में आज में उन्नीस सौ निन्यानवे, नॉन मेडिकल में उन्नीस सौ निन्यानवे और मेडिकल में 2001 का बैच चल रहा है, जिन्हें अब बैचवाइज आधार पर नौकरी पाने का अवसर मिलेगा। इन भर्तियों के लिए अब शिक्षा विभाग को प्रदेश सरकार से अधिसूचना का इंतज़ार है। हालाँकि प्रारंभिक शिक्षा विभाग की ओर से पहले ही यह प्रस्ताव प्रदेश सरकार को भेज दिया गया है, लेकिन इस बीच सत्ता में आई नई सरकार ने कुछ स्कूलों को बंद कर दिया। इसके बाद दोबारा प्रस्ताव तैयार किया गया और कैबिनेट ओर से पाँच हज़ार दो सौ इक्यानवे रिक्त पद भरने का निर्णय लिया गया है। इनमें TGT कला के एक हज़ार सत्तर पद, TGT नॉन मेडिकल के सात सौ छिहत्तर पद, TGT मेडिकल के चार सौ तीस पद, शास्त्री के चार सौ चौरानवे पद और जेबीटी शिक्षकों के दो हज़ार पाँच सौ इक्कीस पद शामिल हैं। कमीशन आधार पर ये भर्तियाँ अनुबंध के तहत होनी हैं। सरकार ने हालाँकि जेबीटी के पदों को कमीशन से भरने के लिए मंजूरी दे दी है, लेकिन जेबीटी की भर्तियाँ अभी कोर्ट में फंसी हैं। सुप्रीम कोर्ट में जेबीटी बनाम बीएड केस चल रहा है और इसमें अब प्रदेश सरकार भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतज़ार कर रही है। वहीं पीजीटीआईपी के ग्यारह सौ इक्यानवे पद भरने का मामला कोर्ट में है। शारीरिक शिक्षकों के 870 पद भरने के लिए भी कोर्ट के फैसले का इंतज़ार है। अभी यह चल रहा TGT का बैच, जिसको आप स्क्रीन पर देख सकते हैं या स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।